हेलो दोस्तों, नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल सभी को। GS न्यूज़ में आपका हार्दिक स्वागत और अभिनंदन करते हैं। आज हम बात करेंगे NIOS Deled को लेकर बड़ी अपडेट क्या है। जैसा कि थंबनेल में लगा हुआ है, NIOS Deled साथियों के लिए बड़ी खुशखबरी। माननीय राष्ट्रपति जी से प्राप्त हुआ बोहरा जी को पत्र, क्या लिखा गया इस पत्र के बारे में, इसके बारे में डिटेल में बात करेंगे। दूसरी चीज़ हम आपको बता दें कि नंदन बोहरा जी ने कुछ समय पहले आपने देखा होगा हमारे वीडियो के माध्यम से सारे बहुत सारे चैनलों पर सारी चीज़ें चल रही थी कि नंदन बोहरा जी ने प्रधानमंत्री जी को और राष्ट्रपति को पत्र लिखा था कि जो गजट प्रकाशन नहीं हुआ या जो त्रुटि हुई है उसके लिए प्रधानमंत्री जी इस पर कुछ एक्शन ले या राष्ट्रपति। तो राष्ट्रपति जी ने उस पत्र का जवाब दिया है, राष्ट्रपति कार्यालय से वो जवाब आया है और उस जवाब के बारे में बात करेंगे। दूसरी चीज़ एक आरटीआई जो मांगी गई थी वो आरटीआई के बारे में बात, दोनों पत्र के बारे में बिल्कुल डिटेल में बात करेंगे। देखिए ये नंदन बोहरा जी का सराहनीय कार्य है, कहीं ना कहीं उन्होंने पूरी जी जान से कोशिश कर रहे हैं और बार बार देखिए वो अपने व्यक्तिगत पैसे पे सारी चीज़ें देख सकते हैं। माननीय राष्ट्रपति जी को प्राप्त हुआ बोहरा जी का पत्र, क्या लिखा है इसके बारे में चलिए डिटेल में एकदम स्पष्ट पहले बात करते हैं। पहले हम बात करेंगे आरटीआई में क्या आया है। देखिए राष्ट्रीय मुक्त विद्यालय शिक्षा संस्थान NIOS Deled के लिए है। पति नंदन बोहरा जी के बारे में है। विषय क्या है? जन सूचना अधिकार अधिनियम 2005 के अंतर्गत मांगी गई सूचना प्रदान करनी होती। महोदय, उपरोक्त विषय में कार्यालय के आरटीआई आवेदन के लिए संदर्भ में निम्नलिखित सूचना प्रेषित है। मेन आपको यह याद नीचे वाला पॉइंट पर है कि डीएलएड की परीक्षा उत्तीर्ण करने के बाद आप राज्य सरकार द्वारा निकाले गए विभिन्न पदों के लिए राज्यवार द्वारा की गई गई योग्यता के अनुसार आप परीक्षा दे पाएंगे। क्या मतलब उनसे पूछा गया क्या बताइए जो आपने कहा कि अब क्या हम परीक्षा दे पाएंगे नहीं, तो उन्होंने कहा था नहीं, बिल्कुल आप NIOS Deled द्वारा किए गए मुक्त विद्यालय वाले NIOS Deled से करने वाले आप किसी भी राज्य के अगर हैं तो आप क्या कर सकते हैं, फॉर्म भर सकते हैं। शिक्षक में शिक्षक भर्ती से कोई भी फॉर्म आता है। तो अब बताइए जो आरटीआई ये आया तो इसमें साफ साफ ये कहा गया है कि भाई NIOS, लेकिन जब से देखें सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट आया है, सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट की बात तो ठीक है, तब से भाई हमारा केस मुद्दा थोड़ा अलग हो गया, लेकिन आरटीआई में भी कहा गया है कि नहीं आप फॉर्म भर सकते। दूसरा क्या है देख सकते हैं, राष्ट्रपति कार्यालय या राष्ट्रपति सचिवालय से राष्ट्रपति भवन है। देखिए आपको थोड़ा सा ब्लर दिख रहा हो क्योंकि हमने इसका पीडीएफ थोड़ा जूम किया क्योंकि बहुत छोटा लिखा था, तो इसमें देख सकते हैं, कृपया उपयुक्त विषय में भारत के राष्ट्रपति के आदेशित दिनांक 26 दिसंबर 2023 को स्पष्ट याचिका उपयुक्त ध्यानाकर्षण के लिए संलग्न है, जो कि पत्र इतने छब्बीस अट्ठा छब्बीस दिसंबर को रिसीव किया गया था। कहाँ? राष्ट्रपति भवन में। उपयुक्त विषय में याचिकाकर्ता द्वारा मांगी गई सूचना या याचिकाकर्ता द्वारा दी गई प्रेसिडेंट से राष्ट्रपति के राष्ट्रपति के द्वारा की गई याचिका से यह संलग्न राष्ट्रपति को मतलब कि कहने या संलग्न प्रार्थी को दीजिए, मतलब विद्यार्थी जो भी, क्योंकि भाई प्रार्थी कौन थे, नंदन बोहरा जी से, तो उन्होंने उनसे कहा गया कि जो जानकारी उन्होंने मांगी है, जो जानकारी के लिए कहा गया है, उस पर त्वरित कार्रवाई करने की बात की गई। उन्होंने सिर्फ इसको कहाँ भेज दिया है, एनसीटी को, क्यों, और एनसीटी के साथ साथ एक रिसीविंग नंदन बोहरा जी को सर को भेजी गई है। तो आप देख सकते हैं प्रतिनिधि नंदन श्री नंदन बोहरा जी, और इनका एड्रेस पूरा लिखा है। उसमें लिखा गया है कि आवेदी ने जो अनुरोध किया है, कहने मतलब पत्र वहाँ से जो राष्ट्रपति भवन से आया है, सिर्फ इतना आया है, इसमें ज़्यादा डिटेल में नहीं कहा गया, बस इतना कहा गया जो प्रार्थी ने, जो विद्यार्थी ने या जो इसने प्रार्थी ने जो चीज़ें मांगी है जानकारी, उसको जानकारी वहाँ पर अवेलेबल कराई जाए। और ये चीज़ें एनसीटी और NIOS गैजेट प्रकाशन के लिए अगर किया गया है तो ऐसे प्रार्थी के अनुसार जो भी का, कार्रवाई हो और अधिकारियों को ये आदेश दिया गया कि इस पर इनकी जांच करके आगे प्रक्रिया को फॉलो किया जाए या आगे प्रक्रिया बढ़ाई जाए। तो कहने का मतलब राष्ट्रपति ने हमारी बात को थोड़ा सा ही, देखिए अब डिटेल में भाई हम नहीं बता सकते क्योंकि इसमें ज़्यादा कुछ लिखा नहीं है, बस इतना लिखा है कि जो नंदन बोहरा जी ने जो चीज़ें बात कही है उसको किसी भी तरह से आगे प्रक्रिया अगर जिस तरह कार्रवाई की जा सकती है तो आ, कानूनी तरह से इसको अधिकारी इसको अपना ध्यान में आकर्षित करें और उसको आगे की प्रक्रिया बढ़ाएं। तो कहने का मतलब कहीं ना कहीं अब ये मुद्दा राष्ट्रपति प्रधानमंत्री तक पहुंचा, अगर वहां से पत्र आ रहा था तो NIOS DELED के लिए बड़ी खबर की आज खुशी की वाली बात है और ये आने वाले समय में आपके लिए फ़ायदे ही करेगा। और फ़ायदे के लिए क्योंकि कहीं ना कहीं आपको ये जीत दिलाने का बहुत बड़ा वो मुद्दा होगा, क्योंकि आप जब राष्ट्रपति के यहाँ से पत्र आता है कि भाई जो प्रार्थी ने, जो विद्यार्थी ने इस चीज़ को जो चीज़ें कहा है उसको आगे बढ़ाया जाए या कहीं ना कहीं अगर दिक्कत है तो उसको संवैधानिक तौर पर या कानूनी तौर पर उसको आगे आगे कार्रवाई की जाए। तो यही खबर है। वीडियो पसंद आए तो चैनल को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों में शेयर करें। शिक्षक भर्ती पल पल की अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दे कर लें। छोटी बड़ी अपडेट के लिए मैं आपको तुरंत चैनल के माध्यम से सूचित करता रहूँ। और दूसरी बात है, नंदन बोहरा जी को दिल से सलाम करिए और क्योंकि वो हमारे तुरंत और उनका सपोर्ट भी करिए सभी लोग, ताकि आगे वाले कार्य।